delhi के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने bjp पर बड़ा आरोप लगाया। अरविंद केजरीवाल ने आरोप लगाया कि bjp उनके विधायकों को खरीदने और सरकार गिराने की कोशिश में है। इस मुद्दे पर bjp ने पलटवार किया है। दिल्ली विधानसभा में नेता विपक्ष रामवीर बिधूड़ी ने कहा कि मुख्यमंत्री केजरीवाल का आरोप पूरी तरह से निराधार है। उन्होंने कहा कि bjp इस मामले को लेकर कानूनी सलाह भी लेगी और जरूरत पड़ी तो केजरीवाल के खिलाफ कानूनी कार्रवाई भी होगी। बिधूड़ी ने कहा कि पहली बार नहीं है जब अरविंद केजरीवाल और उनकी पार्टी के नेताओं ने ऐसे झूठे बयान दिए हों, ऐसे आरोप लगाए हों। हमारे संवाददाता प्रणय शर्मा ने खास बातचीत की, दिखा रहे हैं।
अरविंद केजरीवाल के द्वारा bjp पर एक गंभीर आरोप लगाया गया है। bjp इन आरोपों को किस तरीके से देखती है और क्या जवाब है? हमारे साथ नेता प्रतिपक्ष रामवीर बिधूड़ी जी मौजूद हैं। रामवीर जी, सरकार तोड़ने का काम bjp कर रही है, 25 करोड़ रुपए में आम आदमी पार्टी के विधायकों को खरीदा जा रहा है और पूरी साजिश दिल्ली में आम आदमी पार्टी को की सरकार गिराने की है।
देखिए, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल पिछले कुछ सालों में दर्जनों बार इस तरह के घटिया और बेहुदे बयान देते रहे हैं। मैं अरविंद केजरीवाल से पूछना चाहता हूं कि वो बताएं कि उनके विधायकों को भारतीय जनता पार्टी के किस नेता ने उनसे संपर्क किया, और हम कानून के सलाहकारों से जानकारी भी लेंगे, बातचीत भी करेंगे और पार्टी के अंदर बातचीत करके जो भी कानूनी कार्रवाई करनी होगी वह भी की जाएगी। अरविंद केजरीवाल को ये मालूम होना चाहिए कि हमारे पास केवल आठ विधायक हैं, हम उनके सात विधायक तोड़कर या इक्कीस विधायक तोड़कर तो उससे तो हमारी कोई सरकार बनने वाली नहीं है।
उन्होंने यही तर्क दिया है कि सात विधायकों को संपर्क किया जा रहा है, उनसे कहा जा रहा है अरविंद केजरीवाल गिरफ्तार हो सकते हैं, वो बीस से ज्यादा विधायकों को तोड़ने में उनकी मदद करें और सरकार गिराने में मदद करें।
देखिए, अरविंद केजरीवाल या तो अपने आरोपों को साबित करें, नहीं तो उनको अपने पद से इस्तीफा दे देना चाहिए। अरविंद केजरीवाल भ्रष्टाचार में घिरे हुए हैं, ईडी उनको बार-बार समन भेज रही है, वो ईडी के सामने पेश नहीं हो रहे हैं। लोगों की अटेंशन डाइवर्ट करने के लिए वो इस तरह के घटिया और बेहुदे स्टेटमेंट दे रहे हैं। मैं अरविंद केजरीवाल को आपके चैनल के माध्यम से बताना चाहता हूं कि 2025 में विधानसभा का चुनाव है, हम अपने दम पर चुनाव लड़कर और टू थर्ड मेजोरिटी के साथ हम लोग सत्ता में आएंगे।
सर, उससे पहले बजट बजट सत्र भी है, तो बजट सत्र में भी ये मुद्दा।
हमें कोई जोड़ तोड़ करने की आवश्यकता नहीं। बजट उनको मालूम है कि बजट सत्र शुरू हो रहा है और भारतीय जनता पार्टी के विधायक अरविंद केजरीवाल के ऊपर जो गंभीर भ्रष्टाचार के आरोप हैं और ईडी के सामने जाकर वो उनका जवाब नहीं दे रहे हैं, उनको बड़ी मजबूती के साथ विधानसभा के अंदर उठाएंगे। केवल एक शराब घोटाले का आरोप ही नहीं है उनके ऊपर, उनके ऊपर अनेक आरोप हैं। जो राजमहल उन्होंने बनाया अपने लिए, जिसमें एक सौ उनासी करोड़ रुपया सारे कानून कायदे नियम तोड़कर उन्होंने खर्च किए हैं, वह भी है। जल बोर्ड का भी घोटाला है, जो स्कूल्स में रूम्स बनाए गए हैं वह भी घोटाला है, जासूसी कांड भी है। तो उनके खिलाफ दर्जनों भ्रष्टाचार के आरोप हैं और उन सभी आरोप, आरोपों की एंटी करप्शन ब्रांच भी जांच कर रही है, सीबीआई भी जांच कर रही है और ईडी भी जांच पड़ताल कर रही है। तो अरविंद केजरीवाल, जैसे मैंने कहा है कि वो लोगों का उनकी अटेंशन डाइवर्ट करना चाहते हैं कि ये, अ, मेरी पार्टी को तोड़ना चाहते हैं, इसमें कोई कहीं दूर दूर तक सच्चाई नहीं है। ऐसे बेहुदे और घटिया बयान अरविंद केजरीवाल की ओर से, उनकी पार्टी के लोगों की ओर से अनेकों बार दिए गए हैं। आज तक वो एक मामले में भी साबित नहीं कर पाए हैं।
bjp के विधायक और नेता प्रतिपक्ष रामवीर बिधूड़ी। कैमरा पर्सन मनोज के साथ प्रण शर्मा, total tv, दिल्ली।